काण क्रीम यह जो क्रीम बनाना से एक हैं यह जादा तर युए क्राम क्या है हम लोग हरोग 17 करने के reflects उसर रेंग यह सेविंग करते हैं और फेस्वास इस्तिमाल करने का जरूरत नहीं पड़ेगा पूरा मुझ में जो है पचा में यह लगा देने के बाद अच्छा से मैसेज करने के बाद यह पूरा सेविंग कर देगा डीप क्लींजिन मिल्क का काम करता है यह ठीक है और जो बाहर में हम लोग घूमते हैं जो द सकते हैं यह डीप कीम आप इंडिया में लाँज कर सकते हैं बहुत अच्छा क्वालिटिका है सेविंग करेगा और फेस्वास का भी काम करेगा डीप क्लींजिन मिल्क का क्रेगा पूरा जो है बाहर का जो यह पॉलुशन है खींच के बाहर कर देता है ठीक है तो चलिए आज कुछ नया दोस्तो यह 3-in-1 क्रीम बनाना आसान है लेकिन आपको ऐसा बरतन में गरम बिधी में बनाना पड़ेगा सबसे पहले जो इसके लिए हमें इस्तिमाल करना है जो होई स्टेैरिक एसेड़ करना है कुछ calm नरम हो जाएंगा जो यह प्रॉसेज है डो सुबह आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हमें लिना है स्टियारिक इसे मैं खुद इस्तेमाल करूँगा तो थोड़ा ज्यादा ही बनाएंगे ठीक है एक बार बना लेंगे बहुत दिन चलता है इसके बाद इसमें पानी एट कर दिना है आरोव वाटर या डिस्टिल वाटर आप यूज़ कर सकते हैं अभी इंडसन को ओन कर देंगे धीमा आज में बनाएगे ठीक है यह सब चीज जो है ना धीमा आज में अच्छा बनता है मतलब 60 डिग्री टू 70 डिग्री ऐसा टेमपरे कि देखिए इसमें 500 है थोड़ा गरम हो जाने के बाद इसको 300 कर देंगे तो और भी अच्छा होगा कि दिरेदे यह में ठोने लागेगा कि पानी के साथ जितना सारा क्रीम हम लोग बनाते हैं ना बने ज्यादा से ज्यादा क्रीम में स्टियारिक एसिट का इस्तेमाल किया जाता है ठीक है यह पचा के लिए बहुत ही अच्छा होता है तुर्णर के ज्यादा से ज्यादा इन में स्टेमाल होता है तो आपको क्या करना है थोड़ा इसको कम कर देना है हाँ देखिए धीमा आज में यह धीरे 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 ऐसा मेल्ट होता जाएगा फूरा मेल्ट हो चुका है कि थोड़ा थोड़ा बाकी है अभी कि यह दोस्तों क्लीन भी करेगा डीप क्लीन करेगा मॉइस्टेरेजिंग करेगा सेविंग में मज़ा आएगा सेविंग तो अब देखिए यह पूरा मेल्ट हो चुका है तो अब हम इसमें होगा डालेंगे गलीसरीन थोड़ा साइट कर देंगे तक कि पजाय सॉफ्ट हो अब इसमें क्या डालना है हमें ऐसमें है है अब इसमें एसमें एड़ेंगे उउस इसमें वोई इसमें एड़ाद करेंगे ताकि यह बनेशतों। पमनें ये चाहे तो डेशल ग्लॉकोसाइट भी इसमें एड़डार करेंगे। मैं यह इस्तेमाल करऊंगा तो इसके लिए फोड़ा सा लूखोशाइड इसमें मैं डालूंगा लेखेड यह फूअञी इसमें करता है इसमें twor तो प्रॉब्लम होगा तो आप लोग इसको मैंटेन कर सकते हैं तो चलिए इसको फिर ओन कर लिते हैं भी मां आज में इसको मेल होने में थोड़ा टाइम लगता है पहले जो ग्लूकोसाइड आता था पूरा ही एकडम इसका िएज जीडर हो रहा है पूरा छादा हूना अशश्य आ बड़ा होता जा रहा है कि एक दम पूरा क्रीम जैसा है कि देखिए आपको स्ट्रियार करना है कि पूरा क्रीम जैसा अभी थोड़ा सा धीमा कर देंगे आज को एक दम क्रीम बहुत ही बढ़ीया क्रीम बनेगा जो साब भी करेगा डीप क्लीन करेगा मॉइस्टरेजिंग करेगा ठीक है और बालों को एक दम पूरा जो है सौट बना देता है तो इसमें क्या होता है सेविंग करने में मज़ा आ जाता है इसको थोड़ा बंद कर देते हैं भी क्या करना है थोड़ा पीजर्वेटिव एड़ करने से पहले दोस्तों थोड़ा सा इसका प्याइज जो है चेक करेंगे क्योंकि यह नया आया है मेरे पास ठीक है यह दिक्क्त है यही दिक्कत है मेरे आगे का जो था उसमें एकदम ठीक ठाक था जीरो था 5.5 था लेकिन अभी जो डेसिल ग्लुकोसाइड आया है इसमें देख रहा हूं कि पी-एच थोड़ा जादा है ठीक है तो इसको पी-एच जो है मुझे मेंटेन करना पड़ेगा इसका पी-एच बैल कर लेंगे आप अपने हिसाब से दीजिएगा अभी थोड़ा चेक करेंगे पी-एच को पी-एच ठीक ठाक है फिर इसको मिक्स करते जाना है दीरे-दीरे यह क्रीम जो है देखिए गाड़ा होता जाएगा अभी भी गरम है थोड़ा खंड़ा होने तक इसको लेल करते रहना है उसके बाद देखिएगा यह बहुत बढ़िया क्रीम बनके पियार हो जाएगा यह थ्री-इन-वान है डीप लिंग मिल्की तरह काम करता है सेविंग भी बहुत बढ़िया करता है पूरा मुह में लगाके जो फेस्वास होता है ना फेस्वास का काम भी यह करेगा पूरा मुह में लगाके अलका-लका मैसेज मसाज करना है उसके बाद दाड़ी मतलब सेविंग कर लेना है ठीक है यह ठंडा होने तक एकदम क्रीम बन जाएगा और आपको क्या करना है कोई भी डिब्बा में भरके रखना है मार्केट में से लाउट भी कर सकते हैं अभी गरम है अंडा होने के बाद पूरा क्रीम बन जाएगा ठीक है धीरे धीरे देखिए बहुत गड़ा हो चुका है और भी गड़ा हो जाएगा एक दम स्मूथ मेरे पास अभी जो है ब्लेंडर नहीं है ब्लेंडर था मेरे पास अभी एक काम करने के लिए मैंने लेकर कि गया था तो आपको क्या है मैंने आप ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर लेंगे तो अच्छा रहेगा ठीक है देखिए अभी एकदम जेल टाइप का बंचू का है ठीक है बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है यह एकदम लास्ट में दोस्तो क्या करना है थोड़ा सा पेसरविटी बिज में एकदम थोड़ा सा लगता है ज्यादा देने का जरुद नहीं पड़ेगा ठीक है देकर इसको मिक्स कर लेना है यह जितना ठंडा होता जाएगा पूरा वाइट होता जाएगा ठीक है सफेद क्रीम जैसा बन जाएगा यह खराब भी नहीं होगा बहुत अच्छा क्वालिटी का है यह आप एक बर बनाके पहले इस्तेमाल कर लेजिए ठीक है अपने आंदर आ जाएगा तो दिखिएगा आपको बेजने भी मजाएगा ठीक है एक दम नंबर वान क्वालिटी का बनेगा ठीक है अमर्सी अले बनाना है तो डेसिल ग्लुकोसाइड ना देने से भी चलेगा मैं इसे इस्तेमाल करूँगा तो इसके लिए मैं थोड़ा ग्लुकोसाइड आट कर दिया है दोस्तो वीडियो अगर अच्छा लगा एक लाइक जरू कीजिएगा थैंक्स पर वाचिंग हैवे नाइस टे जय हिंद बबाए